Pal Pal news के न्यूज रूम से मैं हूं आपके साथ नदीम अकरम। जनरल बिपिन रावत की खबर ने पूरे देश को हैरान कर दिया है। देशी नहीं बल्कि दुनिया भर से प्रतिक्रिया जो है वो जनरल बिपिन रावत के लिए सामने लोगों की आ रही है और हर कोई उन्हें श्रद्धांजलि देता हुआ दिखाई दे रहा है। पर इस बीच कुछ ऐसे भी सवाल हैं जिस पर बवाल खड़ा हो गया है और हर कोई हुकूमत से सवाल पूछ रहा है कि आखिरकार जिस हेलीकॉप्टर में जनरल बिपिन रावत समेत सेना के और जवान मौजूद थे वो आखिरकार क्रैश कैसे हो गया? क्या इतनी जो लच्चर हालात में जो है सेना के जवानों को ऐसे हेलीकॉप्टर दिए गए हैं जिसकी वजह से उनकी जानों को जोखिम में डाला जा रहा है? यह बात सिर्फ जनरल बिपिन रावत की नहीं, उन तमाम 11 सेना के जवानों की है जो जनरल बिपिन रावत के साथ इस हेलीकॉप्टर क्रैश में शहीद हो गए हैं। और खासतौर पर लोगों में एक सूबा है कि ये किस तरीके की व्यवस्था, ये किस तरीके के हथियार जो हैं सेना के जवानों को दे रखे हैं, जिस पर बवाल मचा हुआ है और कोई और सवाल नहीं कर रहा, बल्कि भारतीय जनता पार्टी के नेता ही सवाल खड़े कर रहे हैं। तो पूर्व ब्रिगेडियर सुधीर सावंत भी इस पर सवाल खड़े कर रहे हैं, जहां उन्होंने खुलकर के कहा है कि इसमें कोई हादसा नहीं, ये एक साजिश की बू है। क्यों आखिरकार चुनाव से पहले इन घटनाओं को अंजाम दे दिया जाता है, जिसमें सेना के जवानों का दर्द दिखा करके वोट हासिल तो कर लिया जाता है, पर सेना के जवानों को बेहतर सुरक्षा क्यों नहीं दी जाती? ये सवाल लगातार खड़ा हो रहा है और इस पर सुधीर सावंत ब्रिगेडियर के बाद अब सुब्रमण्यम स्वामी ने भी सवाल खड़े कर दिए हैं और सुप्रीम कोर्ट जाने के लिए इस मामले को कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की देखरेख में बिपिन रावत के साथ जो हादसा या साजिश हुई है उसकी जांच होनी चाहिए ताकि जनता के सामने एक सच आ सके। क्या कुछ बवाल मचा हुआ है बिपिन रावत की मौत के बाद में, इस पर आप लोगों से पूरी डिटेल में बात करूंगा, पर उससे पहले एक अपील, अगर ये वीडियो आप YouTube पर देख रहे हैं तो YouTube पर हमारे चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलिए, बेल आइकॉन दबाइए ताकि नए वीडियो की अपडेट आप लोगों के साथ साझा की जा सके। और अगर ये वीडियो Facebook, Insta, Twitter पर देख रहे हैं तो इंस्टा, Twitter पर हमें फॉलो कीजिए और Facebook के पेज को लाइक करना ना भूलिए। देश के जो बुद्धिजीवी हैं उन्होंने इस हादसे को साजिश बताना शुरू कर दिया है। क्या कुछ सुब्रमण्यम स्वामी ने कहा है, पहले इस रिपोर्ट पर नजर डालते हैं।
आपको बता दें कि राज्यसभा सदस्य सुब्रमण्यम स्वामी ने तमिलनाडु के कुन्नूर के पास हुए हेलीकॉप्टर हादसे की जांच सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ न्यायाधीश से कराने की मांग की है। इस दुर्घटना में chief of defence staff general बिपिन रावत, उनकी पत्नी और 11 अन्य लोगों की मौत हुई है। सिर्फ एक व्यक्ति जीवित बचा है और उसका अस्पताल में इलाज चल रहा है। पूर्व केंद्रीय मंत्री ने इस घटना को चौंकाने वाला और राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए एक बड़ी चेतावनी बताया है। उन्होंने कहा है कि अंतिम रिपोर्ट नहीं आई है, इसलिए मेरे लिए कुछ भी कहना बहुत मुश्किल है। हालांकि ऐसा लगता है कि तमिलनाडु जैसे सुरक्षित इलाके में हेलीकॉप्टर को उड़ा दिया गया। यहां मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा, ये एक ऐसी चीज है जिसकी गंभीरता से जांच की आवश्यकता है, जनता को विश्वास में लेना होगा, इसलिए मामले की जांच सुप्रीम कोर्ट के किसी वरिष्ठ न्यायाधीश से करानी चाहिए। कुन्नूर में दुर्घटनाग्रस्त से आई रिपोर्टों के मुताबिक जब हेलीकॉप्टर हादसे का शिकार हुआ तो वे घने जंगल वाले इलाके में कोहरे की स्थिति में नीची उड़ान भर रहा था। दुर्घटनाग्रस्त होने के बाद वे वहां एक मकान से टकराते हुए पेड़ों पर गिर गया, जिसके कारण उसमें आग लग गई और जनरल रावत समेत अधिकांश लोगों की इसमें झुलसने से मृत्यु हो गई। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने दुर्घटना की सूचना मिलते ही तत्काल नीलगिरी के कलेक्टर तथा स्थानीय प्रशासन को सेना के साथ राहत और बचाव कार्य में लगा दिया। Chief of defence staff CDS general बिपिन रावत और 13 अन्य लोगों के साथ दुर्घटनाग्रस्त हुआ M Y seventeen V five helicopter एक उन्नत, दमदार और भरोसेमंद सैन्य परिवहन हेलीकॉप्टर है। इन हेलीकॉप्टरों को भारतीय वायुसेना के बेड़े में 2012 में शामिल किया गया था। रूसी रक्षा कंपनी कजान द्वारा निर्मित ये हेलीकॉप्टर आर्नबोई मौसम रडार और नवीनतम नाइट विजन उपकरणों से लैस है। जब इतनी सुरक्षा के साथ हेलीकॉप्टर को लेकर के उड़ान भरा गया तो किस वजह से ये दुर्घटना घटी, ये एक सवाल खड़ा होता है, जिस पर ब्रिगेडियर सुधीर सावंत ने भी सवाल किए तो सुब्रमण्यम स्वामी ने भी सवाल खड़े किए और खुल करके कहा है कि इसकी जांच होनी चाहिए, क्योंकि ये एक हादसा नहीं हो सकता, ये कहीं ना कहीं कोई साजिश जरूर है जिसपे सुब्रमण्यम स्वामी ने सवाल खड़े किए हैं। इससे पहले आपको बता दें कि पूर्व ब्रिगेडियर सुधीर सावंत ने क्या कुछ कहा था। आपको बताता चलूं कि हेलीकॉप्टर दुर्घटनाग्रस्त की खबर पर।
आशंका जताई जाने लगी है। क्या वास्तव में ही हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ है या तीनों सेना के प्रमुख जिस हेलीकॉप्टर में सवार थे उसे साजिश के तहत क्रैश कराया गया है? पूर्व ब्रिगेडियर सुधीर सावंत का आरोप है कि यह हादसा नहीं बल्कि साजिश है। हमारे तीनों सेना के प्रमुख जिस हेलीकॉप्टर से थे वो एडवांस हेलीकॉप्टर है जो इतनी आसानी से क्रैश नहीं हो सकता। सावंत ने कहा, जहां यह हादसा हुआ है वे इलाका एलटीटी का है। आज भी वहां पर स्लीपर सेल एक्टिव है। पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी जी की भी हत्या भी तमिलनाडु में हुई थी। हादसे की जांच एनआईए से होनी चाहिए ताकि हादसे की पूरी कहानी सामने आ सके। आपको बता दें कि भारतीय वायुसेना के हेलीकॉप्टर आईएएफ एमआई 17 V5 क्रैश हुआ है, उसमें देश के chief defence staff CDS बिपिन रावत भी सवार थे। हादसे में अभी तक 11 लोगों के मरने की पुष्टि हो चुकी है, जबकि अन्य की हालत भी गंभीर बताई गई। गंभीर रूप से घायल सीडीएस को एम्स में भर्ती कराया गया। साथ ही दुआओं का दौर भी शुरू हो गया था। दुर्घटनाग्रस्त हेलीकॉप्टर सीडीएस जनरल बिपिन रावत के अलावा उनकी पत्नी Madhulika Rawat, brigadier LS Lidder, lieutenant colonel Harjinder Singh, NK Gursewak Singh, NK Jitendra Kumar, L Naik Vivek Kumar, L Naik B Sai Teja, हवलदार सतपाल शामिल थे। हालांकि पूर्व ब्रिगेडियर ने इस सवाल को खड़ा करके कहीं ना कहीं ये बताने की कोशिश की है कि सेना को बेहतर सुरक्षा के लिए ये हेलीकॉप्टर दिया गया है ताकि वो राहत के बचाव के कार्यों को कर सके। और ये हेलीकॉप्टर तमाम लोगों को दिया जाता है जिसमें फौजी लोग इसका इस्तेमाल करते हैं अहम समय पर। अब सवाल बार-बार यही खड़ा होता है जो कि सुब्रमण्यम स्वामी सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश से इसे जांच कराने की मांग कर रहे हैं, तो वहीं पूर्व ब्रिगेडियर सुधीर सावंत खुल करके कह रहे हैं कि एनआईए से जांच होनी चाहिए, क्योंकि ये का हादसा तो नजर नहीं आता, ये कहीं ना कहीं एक साजिश की बू है जिसे राजनीतिक रोटियां सेकी जा सके। बिपिन रावत से जुड़ी हर एक अपडेट आप लोगों के साथ साझा करता रहूंगा। दीजिए इजाजत, शुक्रिया।